हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, कल रात एक मतलब लेट नाइट ये एक इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया था कि TATA का सबसे सस्ता SHARE जो कि TTML से तो बेहतर है। सो ये वीडियो देख लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। एंड STOCKMARKETCLASSES इस चैनल के ऊपर अभी एक वीडियो आ चुका है, आप लोग देख सकते हो। एक घंटा भी हुआ नहीं, बट लगभग 11 से 12 हज़ार लोगों ने वीडियो देखा है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस वीडियो को देख लेना। इसका भी लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जो कि आप लोगों को बहुत बड़े लॉस से यहाँ पे बचा भी सकता है। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों वापस यहाँ पे बात होने वाली है RBI से रिलेटेड। यस दोस्तों, RBI ने और एक बड़ा फैसला यहाँ पे कर लिया है। एंड अगर देखा जाए तो फैसला बहुत ही शानदार भी है, राइट। बट जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ कि इसका आ, फ़ायदा किसको हो सकता है, नुकसान किसको हो सकता है। नुकसान होगा तो क्या टेम्पररी रहेगा या लॉन्ग लास्टिंग रहेगा, राइट। ये सारी चीज़ें हम लोग को यहाँ पे देखने को समझने को मिलने वाली है। तो एक काम कर लेते हैं, इस वीडियो को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। पहले हम लोग न्यूज़ कवर करेंगे, उसके बाद स्टॉक लिस्ट की यहाँ पे बात कर लेते हैं। सो दोस्तों बात करें कल के दिन ये हम, हम लोगों को ज़बरदस्त न्यूज़ यहाँ पे देखने को मिली कि RBI ने वापस यहाँ पे टाइट कर दिया है। क्या टाइट कर दिया? Norms for the foreign investment in the NBFC. Yes दोस्तों, NBFC में जो विदेश से जो पैसा आता था, इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आता था, उसके लिए कुछ रूल्स है। नॉर्म्स मतलब रूल्स, कायदा कानून है, वो उन्होंने और स्ट्रिक्ट कर दिया। मतलब हम लोग कह सकते हैं कि कुछ यहाँ पे जो पैसे आते थे ना अलग-अलग मोड से, राइट, एक ऐसा मोड है जहाँ पे अभी हम लोग कह सकते हैं RBI ने बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए, या फिर हम लोग कह सकते हैं वो ऑलमोस्ट उन्होंने पाथ ही बंद कर दिया। अभी आप लोग सोचोगे कि ये तो बुरी न्यूज़ है। यस, ऊपर ऊपर से देखा जाए तो एक NBFC के लिए बुरी न्यूज़ ज़रूर रहेगी, बट उसके कुछ एडवांटेज भी है। यस दोस्तों, ऐसे एडवांटेज जो कि अभी आप लोग पूरा न्यूज़ पढ़ोगे, हेडलाइन के लिए ऐसा लगेगा कि RBI कर क्या रहा है, बट यस उन्होंने जो किया है कुछ पॉइंट्स हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं यहाँ पे फ्यूचर में NBFC के भले के लिए यहाँ पे किए हैं। सो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं the Reserve Bank of India on Feb 12, मतलब हम लोग कल के दिन की यहाँ पे बात करें, प्लेज अ रेस्ट्रिक्शन, रेस्ट्रिक्शन यहाँ पे देख सकते हो बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, रोक लगा दी किसके रिलेटेड, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। आगे देखिए on fresh investment, fresh investment मतलब अभी कोई अगर नया पैसा लेके आया यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टमेंट किया, यहाँ पे बात हो रही है, सो वो यहाँ पे नहीं ला पाएगा किसमें, NBFC में। बट पूरी न्यूज़ सुन लेना, ऐसे आधी अधूरी न्यूज़ नहीं है। बट ये किससे related, from the countries red flagged by the FATF, जिसको हम लोग मतलब financial action task force, FATF आप लोगों ने नाम सुना ही होगा, नहीं सुना तो जरूर गूगल करके देख लेना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो ये सबसे पहले समझ लेना कि FATF ने अभी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने रेड फ्लैग मतलब हम कह सकते हैं उन कंट्रीज़ में फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा दिक्कतें होगी और भी कुछ चीज़ें यहाँ पे प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन हो सकती है। सो ऐसे कंट्रीज़ जो कि खुद को ही नहीं संभाल पा रही है, जहाँ पे खुद के ही फाइनेंस के लाले पड़े हुए हैं, सो ऐसे कंपनी से जो इन्वेस्टमेंट आता था, फॉरेन इन्वेस्टमेंट का ही पैसा है, वो उन्होंने क्या कर दिया, रेस्ट्रिक्ट कर दिया। रेस्ट्रिक्ट पूरा क्लोज नहीं किया, बैन नहीं किया, रेस्ट्रिक्ट कर दिया। बहुत सारे उन्होंने कायदे कानून लगाए होंगे। पहले 10 पड़ाव यहाँ पे होते थे, शायद से अभी 100 लगा दिए होंगे, सिर्फ एग्जांपल के लिए बोल रहा हूँ। एंड ये कल के दिन हम लोग को न्यूज़ यहाँ पे देखने को मिली। एंड ये किससे रिलेटेड है, अगर आपको NBFC में इन्वेस्ट करना है बाहर के कंट्री वाले जो आप रेड फ्लैग्ड हो FATF के लिस्ट के अनुसार, सो उनके लिए ये रेस्ट्रिक्शन अभी लग चुके हैं। सो देखा जाए कि NBFC के लिए खराब न्यूज़ रहेगी, क्योंकि कुछ ना कुछ NBFC ऐसे रहेंगे जिनके पास से कंट्री कोई भी कैसी भी हो, थोड़ा बहुत तो कभी ना कभी पैसा आता ही रहेगा। सो ऐसे NBFC के लिए हम लोग कह सकते हैं कि ये बुरी खबर ज़रूर है, बट, बट कुछ और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो भी मैं आपके सामने ज़रूर यहाँ पे शेयर करना चाहूँगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, बैंकिंग रेगुलेटर वेबसाइट, मतलब RBI की ही बात कर रहे हैं, सीधा RBI लिख देते चल जाता, बट कोई बात नहीं, फाइनेंस में हम लोग आ जाते तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिखना पड़ता है, चलो कोई बात नहीं। सो बैंकिंग रेगुलेटर RBI की वेबसाइट की बात करें, उन्होंने बताया कि उनके ही इस पे एक नोटिफिकेशन आया जहाँ पे बताया गया है कि जो FATF ने जो लिस्ट निकाली है उसमें जो हाई रिस्क कंट्रीज है, राइट, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि हाई रिस्क कंट्री करके एक कॉलम है एंड उसी के साथ साथ कुछ अंडर मॉनिटरिंग भी है, मतलब शायद से उनका नाम भी FATF में मतलब हाई रिस्क या फिर रेड फ्लैग में हम लोग को जाते हुए देखने को मिल सकता है। सो ऐसे कंट्री यहाँ पे क्या कर सकते हैं, फ्रेश इन्वेस्टमेंट इन इंडिया यहाँ पे क्या कर सकती है, डायरेक्टली यहाँ पे नहीं कर सकती। उनको एबिलिटी है ना जो उनको लिमिटेड कर दिया है उनकी एबिलिटी देख के, ये बात को समझो, उन्होंने कंप्लीटली बैन नहीं लगाया, ये बैन नहीं है, रेस्ट्रिक्शन वर्ड यूज़ किया, लिमिट वर्ड यूज़ किया है कि अगर आप लोगों की काबिलियत है हम लोग देखेंगे पहले, एंड अगर आप रेस्ट्रिक्शंस को फुलफिल कर पाओ, हद में रह पाओ, तो डेफिनेटली आप इंडिया के जो NBFC है उनमें आप लोग इन्वेस्टमेंट यहाँ पे कर सकते हो। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जो फ्रेश इन्वेस्टर, अगर आप वापस देख सकते हो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं स्टार इसीलिए लगा रहा हूँ क्योंकि आपको समझ में आएगा बाद में। फ्रेश इन्वेस्टर की बात हो रही है, राइट। अभी आप ये भी सोचो कि कोई तो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर भी रहेगा जिसने ये पैसा लगाया होगा, कुछ प्रॉमिस किया होगा फॉरवर्ड की कॉन्ट्रैक्ट ऐसे कुछ तो रहेंगे उनके कि आगे आने वाले पैसे रहेंगे, सो उनका क्या, तो वो भी मैं ज़रूर बताऊंगा। इसलिए कह रहा हूँ कि ये फ्रेश इन्वेस्टर की बात हो रही है जो अभी अभी एंटर करेंगे। सो इससे रिलेटेड क्लियर कट का है कि जो फ्रेश इन्वेस्टर रहेंगे shouldn't be allowed to directly और indirectly acquire a significant influence, RBI ने बोला है। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जैसे कि एक आम आदमी रिटेल इन्वेस्टर रहता है ना, वो इन चीज़ों से फेमिलियर नहीं होता। अब ये सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस क्या है? सो दोस्तों बहुत ही सिंपल है, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस मतलब ये देखिए, आगे भी आप लोगों को थोड़ा पैराग्राफ पढ़ लेता हूँ फिर आपको समझ में आएगा। आप देख सकते हैं fresh investor from this jurisdictions in aggregate should be less than the threshold of 20% of the voting power in the NBFC. So बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे चीज़ें बताई है कि एक NBFC पकड़ लेना, यह एक NBFC है, राइट। एंड अगर ये जो लिमिटेड भी यहाँ पे बताए गए हैं ना कि रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए, ऐसे कंट्रीज से जो पैसा भी आएगा ना, वो सभी ऐसे कंट्रीज की लिस्ट जितने भी है पैसा यहाँ पे मार्क कर लेना, उन सबका पैसा जोड़ के भी 20% से क्रॉस नहीं होना चाहिए। एक कंट्री की बात नहीं कर रहे, जितने भी रेड फ्लैग जो कंट्रीज रहेंगे इस लिस्ट एफएटीएफ की जो रेस्ट्रिक्शंस में बात की है, सभी कंट्रीज का जो पैसा यहाँ पे NBFC में लग रहा है उसका टोटल करना 20% क्रॉस नहीं करना चाहिए, राइट। ये यहाँ पे बताया हुआ है। एंड दोस्तों इसी को अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, अभी सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस मतलब जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, अभी इसका ना अर्थ चेंज होता है, आप कि, किस फॉर्मेट में यहाँ पे बोल रहे हो, ऐसा कोई फिक्स आप लोगों को डेफिनेशन एक इसमें नहीं मिलेगा, अलग-अलग इसमें अलग-अलग ये शब्द का प्रयोग होता है। बट सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस मतलब कैसे, कोई भी कंपनी में आप लोगों को पता है 50% से ज़्यादा अगर आप लोगों ने वोटिंग पावर रख लिया तो क्या हो जाता है, वो कंपनी आपकी हो जाती है, राइट, सब्सिडरी बन जाती है आपकी। 51% बोर्ड में आप लोगों का ताकत है, आप लोग जैसे चाहो क्या कर सकते हो, उस मतलब बोर्ड को नचा सकते हो अगर आप 51% तक स्टेक उसमें ओन करते हो तो। सो सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस क्या रहता है, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस में आप कंपनी के मालिक नहीं बनते हो, बट आपके पास इतनी ज़बरदस्त पावर होती है कि आप डिसीजन अपने फेवर में ला सकते हो, राइट। अभी अगर मैं बात करूँ, बहुत जगह पे सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस 20% भी रखा जाता है, राइट, देखा जाए तो अलग-अलग मैक्सिमम इसमें, मतलब आप लोग कंपनी के ओनर तो नहीं हो 20%, बट आपके पास वोटिंग पावर इतनी ज़बरदस्त है बीस, 20% की। एंड इसीलिए आप देख सकते हो नीचे भी लिखा है कि 20% से ज़्यादा वोटिंग पावर क्रॉस यहाँ पे नहीं होनी चाहिए, लेस देन ही रखना है एग्रीगेट करके। क्यों? क्योंकि कल आके ये लोग भी क्या कर सकते हैं, प्रभाव डाल सकते हैं। 20% भी बहुत बड़ा वोटिंग पावर होता है, तो पूरा कंट्रोल तो नहीं है इनके पास, बट अच्छा खासा प्रभाव डाल सकते हैं लोग, प्रेशराइज कर सकते हैं, राइट। तो इसको ही बोलते हैं सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। तो एक नया शब्द है, अगर आपने फर्स्ट टाइम सीखा होगा कॉमर्स के स्टूडेंट के लिए तो ये बहुत ही मतलब रोज की बात रहेगी शायद से, अगर ढंग से पढ़ा होगा तो <laughs> मतलब आप समझ रहे हो। सो सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस इस बात को समझ सकते हो। सो ओवरऑल यहाँ पे RBI कहना क्या चाहता है, RBI यही कहना चाहता है कि जितने भी ये जो एनबीए फाइनेंस के बारे में RBI बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो चुका है, क्योंकि ये कहानी शुरू हुई थी, हम लोग कह सकते हैं जो डीएचएफएल थी, डीएचएफएल जैसी रूबी बहुत बड़ी कंपनी थी, बट फ्रॉड, फ्रॉड को कोई ट्रैक नहीं कर सकता दोस्तों। बहुत सारे लोग पूछते हैं सर फ्रॉड को कैसे ट्रैक करें, मतलब एक आदमी की नीयत कभी ट्रैक नहीं कर सकते दोस्तों। इससे पहले भी मैंने आपको बताया, ये रिस्क लेके बोलते हैं ना, ये सर पे कफन लेके चलना ही पड़ता है मार्केट में, कभी भी कुछ भी हो सकता है किसी भी कंपनी में। मैंने इससे पहले भी एक एग्जाम्पल आप लोगों को दिया था, कौन सा, जो आप लोग, अ, टीवी के ऊपर देखते हो, क्राइम पेट्रोल देखते हो, राइट, अपने ही रिश्तेदार अपनों का ही मतलब खून कर देते। तो बताओ मुझे, हम लोग ट्रैक कर सकते हैं क्या आदमी की नीयत? नहीं कर सकते। अभी क्या करें, उतना तो रिस्क लेके चलना पड़ता है। सो कभी भी आदमी पैसों के लिए कुछ भी कर सकता है, कभी भी, कितना भी करोड़ का मालिक क्यों ना हो, राइट। तो ये तो एक रिस्क रहती है बॉस, जिसको हम लोग ट्रैक नहीं, एक हम लोग अंदाज़ा ले सकते हैं हाँ ये आदमी अच्छा है, इसने बहुत लोगों की मदद की है, तो ऐसा आगे फ्यूचर में नहीं होगा करके। एंड अगर कोई पर्सन ऐसा मैनेजमेंट में जिसके ऊपर बहुत सारे एलिगेशन है, आरोप है, फाइनेंशियली फ्रॉड्स करके रखे हुए हैं, तो ऐसे कंपनी से दूर रहना ही बेटर रहेगा, क्योंकि आगे कभी ना कभी ऐसी चीज़ें हो सकती है। सो ये पॉइंट हम लोग को समझ में आना चाहिए कि RBI इसी के वजह से यहाँ पे NBFC के लिए बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट कानून यहाँ पे कर रही कि आगे जाके पैसा डूबना नहीं चाहिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। अभी हम लोग आएंगे कि एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर, मतलब जो पुराने लोगों ने जो NBFC में पैसा लगाया उनका क्या, राइट, जो एफ ए टी एफ के लिस्ट में अभी तो नहीं है, राइट, इन्वेस्टेड बिफोर, एंड अभी वो लिस्ट में यहाँ पे आ जाएंगे तो उनका क्या। तो दोस्तों यहाँ पे कह दिया कि वो कंटिन्यू कर सकते हो, उनके कोई इन्वेस्टमेंट की दिक्कतें नहीं। अब जो पुराना कॉन्ट्रैक्ट है उसको कंटिन्यू जरूर कर लेना। एंड इन द केस अगर आप एडिशनली कोई इन्वेस्टमेंट लाना चाहते थे, राइट, जो ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट जिसके प्रति पहले बात हुई थी, तो वो भी आप लोग कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पे इंडिया आप लोगों को क्या करेगा, सपोर्ट करेगा, कोई भी यहाँ पे दिक्कत वाली बात नहीं रहेगी। बट इसलिए मैंने स्टार किया था किसको, फ्रेश इन्वेस्टमेंट, जिन्होंने अभी तक नहीं किया। अभी अगर आप लोग आओगे तो आपके ऊपर बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस है, वो जब तक आप लोग फुलफिल नहीं करते हो आप इंडिया के NBFC में यहाँ पे पैसा नहीं लगा सकते। बट ये रूल किसके लिए, एफ ए टी एफ की जो रेड फ्लैग वाली कंट्रीज है उनके लिए ये रूल यहाँ पे एप्लीकेबल होने वाला है। अभी हम लोग बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन सी कंट्रीज आती है, तो बहुत सारी आएंगी, बट अभी तक जो पॉपुलर है आप देख सकते हो रिपब्लिक ऑफ कोरिया, ईरान जैसे कंट्रीज हम लोग को एफ ए टी एफ के हाई रिस्क लिस्ट में यहाँ पे देखने को मिलती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें अलग-अलग क्लासिफिकेशन है कि मॉनिटरिंग में और कौन से है, कंबोडिया भी है, घाना भी है, जमैका है, मॉरिशियस भी है, पाकिस्तान भी है, पनामा है, जिम्बाब्वे है, बहुत सारे ऐसे कंट्रीज है, राइट। तो ये हम लोगों को यहाँ पे क्या होती है एफ ए टी एफ के लिस्ट में यहाँ पे आते हुए देखने को मिलेगी। एक बार वो यहाँ पे आते हुए देखने को मिली तो उसके बाद वो इंडिया के NBFC में डायरेक्टली ऐसा निवेश नहीं कर सकते, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस का सामना उनको यहाँ पे करना पड़ सकता है। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि जो ऐसे NBFC जिसमें ऐसे कंट्री का पैसा आ रहा था तो उनके लिए तो ये बुरी खबर रहेगी अगर आप कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो तो। सो ज़रूर उनके शेयर में हम लोग को प्रेशर देखने को मिल सकता है। बट अगर मैं बात करूं हम लोग कौन से NBFC के साथ रहते हैं, हम लोग हमेशा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग जैसे कि बजाज फाइनेंस, या फिर अगर हम लोग बात करें जो बड़े-बड़े मुथूट फाइनेंस, बजाज होल्डिंग, ये बड़े-बड़े NBFC है। एंड बड़े NBFC का यही फायदा होता है दोस्तों, उनको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। एक परसेंट का क्या, zero point zero one percent का भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत बड़े NBFC। हाँ, थोड़ा सा न्यूज़ के वजह से रिएक्शन नेगेटिव हो सकता है, बट हम कह सकते हैं कि बड़े NBFC का यही फायदा होता है। आप देख सकते हैं NBFC आपके सामने बजाज है, मुथूट है, होल्डिंग है, श्रीराम ट्रांसपोर्ट है, IRFC है, M N M financial है, सुंदरम फाइनेंशियल है, L N T finance, Manappuram finance. ये बहुत लंबी लिस्ट है, बोलते रह जाऊंगा तो बहुत टाइम हो जाएगा। ये देखिए, सो बताने का मकसद क्या है कि न्यूज़ क्या है, न्यूज़ अगर देखा जाए तो नेगेटिव न्यूज़ है, यस, इसमें कोई शक की गु-, गुंजाइश नहीं। बट अगर आप न्यूज़ को ढंग से पढ़ो तो हम लोग कह सकते हैं कि फ्यूचर के लिए न्यूज़ पॉजिटिव है। ऐसे कंट्री से पैसा क्यों आना चाहिए जिसके खुद के ही लाले पड़े हैं, राइट। कोई गारंटी नहीं आगे क्या होगा ऐसे कंट्री से, तो ऐसे कंट्री से संभाल के रहना ही अच्छी बात है। एंड अगर देखा जाए as a customers point of view तो ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, क्योंकि RBI आपका पैसा हम लोग कह सकते हैं जो भी फाइनेंस से रिलेटेड बात है उसको सिक्योर करने में यहाँ पे लगा हुआ है। एंड ये हम लोगों ने इससे पहले भी देख लिया था। एंड RBI ने क्लियर वार्निंग दी थी, बीच में आप लोगों ने देखा था मार्केट में गिरावट हुई थी, NBFC के लिए बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स अभी फ्यूचर में आने वाले। तो इसीलिए कहना चाहूँगा दोस्तों, स्ट्रॉन्ग NBFC के साथ यहाँ पे बने रहे, क्योंकि ये जो चीज़ें रहेगी पावरफुल चीज़ें रहेगी, तो जो बड़ी NBFC है वही उसको अच्छी तरीके से कोप अप कर पाएगी, झेल पाएगी। जो छोटे NBFC है वो इसके कारण नीचे भी गिर सकती है या फिर कंसोलिडेशन फेज में भी जा सकती है एंड अपने ग्रोथ को भी यहाँ पे रुकावट ला सकती है। So stay with strong NBFC। So ऐसे NBFC आपको अच्छे खासे रिटर्न फ्यूचर में जरूर दे पाएगी। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों न्यूज़ भी आपको समझ में आई होगी, कुछ नॉलेज भी मिला होगा, तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।